सो स्पून बिल्ड सैंड पाइपर होता है, इसे काफ़ी एक स्पेशलाइज्ड ब्रीडिंग हैबिटेट, मतलब जहाँ पे ये अपनी पॉपुलेशन बढ़ा सके, इस, उसे ब्रीडिंग हैबिटेट बोलते हैं। तो इसे बहुत ही इस तरह के स्पेशल हैबिटेट की ज़रूरत होती है। इसी वजह से जो इसकी पॉपुलेशन है काफ़ी कम रह जाती है, राइट। इसे उस, उस तरह का माहौल नहीं मिल पाता है, राइट। और फिर इस वजह से जो इंडिया है इसमें कुछ इसके लास्ट बचे हुए, राइट, जो, जो विंटर्स हैं, जब सर्दियां हैं, वहाँ पे जो इसके ग्राउंड्स होते हैं, ये कुछ ऐसे ग्राउंड्स इंडिया में पाए जाते हैं, राइट। और फिर इनका मोस्टली जो हैबिटेट है, राइट, जिन्हों जहाँ पे इनका घर है वो कोस्टल एरियाज में पाया जाता है, लेकिन वहाँ पे क्या है, जो वेजिटेशन है, जहाँ की वनस्पति है वो थोड़ी कम होनी चाहिए, स्पार्स होनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा घनी नहीं होनी चाहिए, थोड़ा बट दूर दूर तक बटी होनी चाहिए, राइट। और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर कहाँ पे इन कहाँ तक ये फैले हुए हैं, राइट। तो इन्हें ज़्यादातर देखा गया है वेस्ट बंगाल कोस्टल एरिया, तो आप समझ सकते हैं वेस्ट बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया, केरला हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो सारे कोस्टल एरियाज़ में, राइट। तो अब इसे खतरा, तो ऑब्वियसली यही बात है, यहाँ पे जैसे बताया गया था हैबिटेट की वजह से इस, इन पे कंस्ट्रेंट पड़ता है, राइट, इनकी पॉपुलेशन पे। तो हैबिटेट ख़राब होने की वजह से और लैंड, जब जो लोग लैंड होते हैं, लैंड को अपने कब्जे में कर लेते हैं एग्रीकल्चर पर्पसेस की वजह से और किसी पर्पस की वजह से, तो उस वजह से भी इनका घर छिन जाता है इनसे। और इस वजह, और क्या है, ह्यूमन डिस्टर्बेंस, ये सबसे बड़ा कारण है। जो इनके नेस्ट होते हैं, इनके जो घोंसले होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं, राइट। तो आप पिक्चर में फिर से देख सकते हैं। अब हम आते हैं साइबेरियन क्रेन पे, राइट। तो ये साइबेरिया की क्रेन है। तो ये देखिए, इसके बारे में हम ये जान लेते हैं कि ये जो इस, ये, ये बहुत बड़ी होती है, राइट। साइबेरिया की होती है, बहुत बड़ी होती है, लार्ज होती है, मेजेस्टिक माइग्रेटरी बर्ड, तो नाम से पता चल रहा है माइग्रेटरी, क्योंकि साइबेरिया की तो माइग्रेट होकर यहाँ पे आ रही है, राइट। और ये विंटर में ब्रीड करती है वेटलैंड्स में, क्योंकि साइबेरिया में काफ़ी ठंड पड़ती है, तो उस टाइम ये यहाँ पे माइग्रेट होकर आती है। इन्हें ये राइट, तो ये सर्दियों में आते हैं और मोस्टली कहाँ पे आते हैं, जो राजस्थान में क्योलाडो नेशनल पार्क है, राइट। तो आपसे काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आप लोग जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं और स्पेशली नेशनल पार्क ये सब हैं, उन्हें ध्यान ढंग ढंग से पढ़ें, राइट। तो क्योलाडो नेशनल पार्क जो कि राजस्थान में, वहाँ पे ये पाए जाते हैं विंटर में मोस्टली। और फिर जो लास्ट डॉक्यूमेंटेड जो साइटिंग, मतलब इन बर्ड्स को 2002 में देखा गया था, राइट। फिर जो इनका जो हैबिटेट है वो कहाँ पे होगा, ऑब्वियसली वेटलैंड्स में होगा, जहाँ पे पानी होता है, राइट। वेटलैंड एरियाज में मोस्टली पाए जाते हैं। और लोकेशन डिस्ट्रीब्यूशन जैसे बत-, पहले बताया गया था, क्योलाडो नेशनल पार्क राजस्थान में, राइट। और फिर बाद में इसे खतरा किस किस चीज़ से है, तो पेस्टिसाइड पोल्यूशन की वजह से, राइट। तो जो पेस्टिसाइड से सबका इस्तेमाल किया जाता है, उस वजह से जो पोल्यूशन होता है, वेटलैंड्स किस तरह से डिग्रेड हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, उससे इसे पर-, परेशानी है। फिर वेटलैंड जो ड्रेनेज होता है, राइट, ये हमने, अ, पूरा जो हमने वाटर बॉडीज़ था उसमें एकदम डिटेल में पढ़ा था कि किस किस तरह से जो वाटर बॉडीज़ को, अ, डिग्रेड किया जाता है, पोल्यूट किया, किया जाता है ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, तो वो सब कारण है यहाँ पे, राइट। इसमें पढ़ने के लिए मेरे एक एक लाइन पढ़ने के लिए कुछ नहीं है, समझ सकते हैं आप। फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पे कॉरल्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, फेवरेट है यूपीएससी का कॉरल्स।
तो ठीक है, तो अब हम कॉरल्स के बारे में ये हम देख लेते हैं। तो तो ये रिलेटेड होते हैं मोस्टली जो जेलीफिश होते हैं उनसे रिलेटेड होते हैं काफ़ी, राइट, जो कॉरल्स होते हैं। और फिर बाद में क्या होता है कि जब जो यूजुअली क्या होता है, तो जब जिस तरह से जेलीफिश को जब टच करते हैं तो एक एक तरह के हा, हाथ में जो जिस जिस भी जो भी पार्ट एक्सपोज होता है इस इस कॉरल से, वहाँ पर जलन होने लगती है, राइट। उसी तरह से इस इस कॉरल्स को भी पक, हम जब छूते हैं तो जब हम इंसान उससे कांटेक्ट में आते हैं तो हमें जलन जलन से महसूस होती है, उसे बर्निंग सेंसेशन कहते हैं, राइट। तो इनका घर क्या कहाँ पे पाया जाता है? ऑब्वियसली ये मैं जब वाटर बॉडीज़ पढ़ाया था तभी भी मैंने मरीन इकोसिस्टम पढ़ाया था, तब उस टाइम भी अच्छे से बताया था। तो जहाँ पे बहुत पानी पानी होता है वहाँ पाया जाता है, वाटर बॉडीज़ में पाया जाता है। और जो टॉलरेंस, जो सिल्टेशन होता है, राइट, सिल्टेशन की जो प्रॉब्लम होती है उसे ये टॉलरेट कर पाता है। मोस्टली क्लियर ऑफशोर साइट्स में इन्हें पाया जाता है। फिर अब देखते हैं तो मोस्टली देखिए जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, वहाँ पे इसे दिखाया गया, इसका डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया, वहाँ पे ये ज़्यादातर पाए जाते हैं। जो पनामा पैसिफिक हो गया, फिर गल्फ ऑफ चिरिकी, राइट, और इंडोनेशिया, इन एरियाज़ में इसे पाया जाता है। और जो कुछ कुछ प्रोविंसेस हैं जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के, वहाँ पे एक्सटिंक्ट एक्सटिंक्ट पाए गए हैं, राइट। जैसे कि जो कुछ ऑस्ट्रेलिया में पहले पाए जाते थे अब वहाँ पे नहीं मिलते हैं। इंडिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, राइट, इस तरह से, क्योंकि ये काफ़ी थ्रेटन हो रहा है, इसलिए ये यूपीएससी का फेवरेट भी बनता जाता है। फिर इसे डेकोरेशन के लिए, ज्वेलरी बनाने के लिए इसे कलेक्ट किया जाता है, उस वजह से इसे काफ़ी ख़तरा होता है। और जैसा कि मैंने आपको उस चैप्टर में, राइट, वो मरीन, तो मैराइन इकोसिस्टम में या फिर एक एक्वेटिक इकोसिस्टम में मैंने आपको एकदम डिटेल में बताया था कि किस किस तरह से जो कोरल रीफ्स हैं, कोरल्स हैं, उन्हें खतरा पहुंचता है, राइट, उन्हें किस किस तरह के थ्रेट होते हैं। तो मोस्टली यहाँ पे ये बताया गया कि जो सेंसिटिविटी, जब टेम्परेचर का सडन राइज होना या फिर टेम्परेचर का कम हो जाना, दोनों से इन्हें बहुत दिक्कत पहुँचती है, राइट। तो आपको पता होगा कि ये किस, ये एक सिम्बायोटिक रिलेशन होता है जो कोरल होते हैं, हम जिस तरह से देखते हैं, तो उस वजह से जो जो ये एसोसिएशन है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, वो ख़राब हो जाता है, राइट। तो ये इसका प्रॉब्लम है। और इस वजह से इसकी ब्लीचिंग इफेक्ट, जो इसमें इतना अच्छे अच्छे सुंदर से जो ये कलर हैं वो कलर चले जाते हैं, ब्लीच हो जाते हैं और उससे वो ख़राब होने लग जाता है। लेकिन क्वेश्चन एक बार आया था प्रीलिम्स में कि मतलब वो क्या दोबारा से रिकवर हो सकते हैं, तो हाँ रिकवर हो सकते हैं, right, up to an extent. उसके बाद फिर आगे देखते हैं तो बर्ड्स माइग्रेशन, जो जो हमारी चिड़िया हैं, पक्षी हैं, वो माइग्रेट करते हैं, राइट। तो अब उस पर हम अपना ध्यान लगाते हैं। तो माइग्रेशन क्या होता है, राइट, यहाँ पे देखते हैं। तो मेरे हिसाब से आप लोग माइग्रेशन का फिनोमेना तो समझते होंगे, आपने ह्यूमन ज्योग्राफी ये सब भी पढ़ा होगा, राइट। तो माइग्रेशन में क्या होता है कि कुछ कुछ कारणों के वजह से, तो जो ये पक्षी होते हैं वो उनके कारण क्या होते हैं, कुछ सीजन्स, राइट, सीजन में वेरिएशन, जैसे मैंने बताया साइबेरिया में काफ़ी ठंड पड़ जाती है, उस वजह से ये इंडिया माइग्रेट करके आ जाती हैं, बर्ड्स जो होती हैं इंडिया माइग्रेट कर कर आ जाती हैं। तो इस वजह से वो सीज़न को उस कठोर सीज़न से बचने के लिए ये जो पक्षी हैं दूसरी जगह पर माइग्रेट करके आते हैं, उसके बाद लेकिन वो सीज़न ख़त्म होने के बाद वो अपने ओरिजिनल प्लेस पर चले जाते हैं, राइट। ये तो ये जो, जो डिस्टेंस है, राइट, थाउजेंड से थाउजेंड्स के किलोमीटर भी हो सकता है, राइट, वो तो काफ़ी दूर दूर तक ये माइग्रेट कर सकती है। तो देखिए आपका इमेजिन कर सकते हैं कहाँ साइबेरिया और कहाँ इंडिया, राइट। फिर आगे बढ़ते हैं हम, तो ये सीजनल होता है। तो मैं हमें मोस्टली आपको क्या याद क्या याद रखना है, बर्ड माइग्रेशन का मेन फैक्टर क्या है, सीजन्स, सीजन वेरिएशन, लेकिन वो अपने ओरिजिनल प्लेस पर माइग्रेट कर जाते हैं, ये याद रखिए, ठीक, राइट, ये पॉइंटर्स को। अब देखते हैं रीजंस क्या होते हैं माइग्रेट माइग्रेशन के, राइट, क्यों माइग्रेट करते हैं। Adverse conditions, right, adverse factors जैसे कि क्लाइमेट, मेन क्लाइमेट कंडीशंस, उसके बाद उस कंडीशन की वजह से फूड की कमी आ जाती है, उनको जो खाना होता है वो, वो उपलब्ध नहीं होता है उतना, उसमें उसमें शॉर्टेज आ जाती है, पानी की शॉर्टेज आ जाती है। फिर वहाँ पे जो ब्रीडिंग कंडीशंस हैं उनको आगे बढ़ने के लिए, उनके पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए, वो कंडीशन, जब खाना पीना ही नहीं रहेगा, खाना के लिए नहीं रहेगा, पानी नहीं रहेगा, तो फिर ब्रीडिंग कहाँ से, कहाँ से हो पाएगी। फिर वहाँ पे कंपटीशन कम हो जाता है, राइट, तो वहाँ पे जो नेस्टिंग नेस्टिंग प्लेसेस हैं वो कम होते हैं, हो जाते हैं, कंपटीशन बढ़ जाता है क्योंकि जो रिसोर्सेज होते हैं वो कम पड़ जाते हैं। तो माइग्रेटरी बर्ड्स की यहाँ पे लिस्ट दी गई है, काफ़ी लंबी लिस्ट है, आप पढ़ सकते हैं। जैसे मैं कुछ पढ़ देती हूँ, बाकी आप देख लीजिएगा। साइबेरियन क्रेन्स हो गए, ग्रेटर फ्लेमिंगो हो गया, कॉमन टील हो गया, ये आपको याद रखना है और ये याद ऐसे ही होगा, आप बार बार देखते रहेंगे तो आपको याद हो जाएगा, राइट। पूरा रटना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन जो मेन हाईलाइट होते हैं, कुछ कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं स्पीसीज़, वो आपको देखना ज़रूरी है। और धीरे धीरे ये क्वेश्चंस बढ़ते ही जा रहे हैं जो स्पीसीज़ से रिलेटेड है, राइट। और ये जो स्केड्यूल है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन का, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के फर्स्ट स्केड्यूल, एक्चुअली सारे स्केड्यूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो फर्स्ट फर्स्ट स्केड्यूल वाले स्पीसीज एक्चुअली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्हें कभी भी भूलना नहीं है। फिर आते हैं समर बर्ड्स पे भी, विंटर बर्ड्स हो गए, उसके बाद समर बर्ड्स हो गए, जैसे कि क्राउन नाइट हेरॉन हो गया, यूरेशियन गोल्डन ओरियोल हो गया। बाकी आप पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर बुक से पढ़ लीजिए। अब हम आते हैं वाइल्ड लाइफ डिसीजेस पे, राइट। तो कुछ आ, सिर्फ हमें ही नहीं, जानवरों को भी डिसीजेज आती हैं, राइट। कुछ वायरल होती हैं, कुछ बैक्टीरिया से रिलेटेड होती हैं और कुछ मतलब फैलती भी हैं एक से दूसरे को, राइट। तो आ, देखते हैं, तो उनमें सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस किया गया है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी। तो ये आपको पता होगा माइकोबैक्टीरियम जो स्पीसीज होती है उससे फैलता है ये, और कौन से एनिमल्स इससे ज़्यादा ससेप्टेबल, मतलब किन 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 जानवरों में ज़्यादा संभावना है इस डिसीज़ के होने की, वो है डियर जो हिरन होता है, कैट, प्राइमेट्स मतलब जो ये बंदर, राइट। तो ये जो बंदर ये सब होते हैं उन्हें प्राइमेट्स कहते हैं। और फिर एलिफेंट हाथी को, तो इन इन स्पीसीज़ को ज़्यादा मतलब दिक्कत है, उन ज़्यादा संभावना उन्हें होने की। फिर आता है एंथ्रेक्स, तो बेसिलस एंथ्रेक्सिस ये उसका ए, मतलब जो पॉजिटिव एजेंट है, एक बैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम ये भी बैक्टीरिया है, राइट। और जब आपको आप बीमारी देखते हैं और किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखते हैं, आपको क्लासीफाई करना आना चाहिए कि वो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंजाई है, राइट। तो ये एनिमल्स देख लेते हैं जो सबसे ज़्यादा ससेप्टेबल हैं, जिनमें ज़्यादा होने की संभावना है। गौर हो गया, चीतल हो गया, वाइल्ड पिग हो गया, बार्किंग डियर हो गया।
तो देखिए लोग ये गलती करते हैं जब रेबीज़ समझते हैं तो वो सिर्फ कुत्तों से ही रिलेटेड समझते हैं, सिर्फ कुत्तों में रेबीज़ नहीं होता है, कुत्तों की वजह से ही रेबीज़ नहीं होता है। तो ये रेबीज़ वायरस होता है एक, राइट, ये वायरल है और इस ये टाइगर में भी हो सकता है, लायंस में भी हो सकता है, भालू में भी हो सकता है, राइट, मंगूस, स्क्विरल, इन सब में भी रेबीज़ हो सकता है, राइट। ये, ये ज़रूर याद रखें, सिर्फ कुत्तों में ही रेबीज़ नहीं होता है, क्योंकि हमारे आसपास कुत्ते ज़्यादा रहते हैं तो हमें, अ, हमें यही कॉमन लगता है। फिर दूसरे कुछ और डिसीजेस हैं जैसे फुट और माउथ डिसीजेस में आते हैं, जैसे हमारे ये, तो ये फुट और माउथ डिसीज़ आता है, राइट, उसमें, अ, उसका जो वायरस है एफ एम डी वायरस, तो ये भी ये ज़्यादा गौर, नीलगाय, सांबर, मिथुन, इन सब में, अ, इन सबको, अ, ज़्यादा ये इफेक्ट कर सकता है। फिर आता है रिंडर पेस्ट, ये एक, अ, माइक्रोबिलाई वायरस से होता है, वाय-, वायरस की वजह से होता है। और deer, wild pig, wild buffalo, इन सबको ज़्यादा अफेक्ट करता है। फिर ट्रिप्नोसोमिया होता है, वो ट्रिप्नोसोमिया वायरस से होता है, राइट। और elephant, tiger, sambar, macaque, right. Macaque कौन सी स्पीस, अ, किस तरह की, अम, मतलब किसे कहते हैं, ये आपको कमेंट करना है, राइट। मैकैक ये आपको याद रखना है, एटलीस्ट आपको ये ब्रॉडली तो याद होना चाहिए, प्राइमेट्स किन्हें कहते हैं, उनमें कौन सी स्पीसीज आती हैं, मैकैक किन्हें कहते हैं, क्योंकि मैंने इतने सारे आपसे स्पीसीज डिस्कस किए थे। और पुराने लेक्चर्स को ज़रूर देखिएगा, भूल मत जाइएगा, उनको ज़रूर देखिए और फिर इन, इन, इन लेक्चर्स को ज़रूर देखिएगा, राइट। फिर, अ, टैक्सोप्लाज्मोसिस, तो ये कॉज करता है, अ, टैक्सोप्लाज्मा गोंडाई, राइट। और मोस्टली जो रीसस मैकैक, राइट, रीसस बंदर होता है और सिवेट कैट, इसे अफेक्ट करता है। फिर अब हम आते हैं स्पीसीज एक्सटिंक्शन पे। एक्सटिंक्शन हम समझ सकते हैं, समझते हैं क्या होता है स्पीसीज एक्सटिंक्ट मतलब, अ, विलुप्त हो जाना, राइट। तो जो स्पीसीज होती, कुछ स्पीसीज ऐसी होती थी जैसे डायनासोर हो गए, अब वो नहीं पाए जाते, वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, राइट। तो उस तरह से बहुत सारी स्पीसीज हैं जो धीरे धीरे एक्सटिंक्ट होती जा रही है, विलुप्त होती जा रही हैं। और कुछ ऐसी भी स्पीसीज़ हैं जो विलुप्त हो चुकी हैं, हम ऐसा मान चुके थे कि वो विलुप्त हो गई हैं, लेकिन फिर भी अभी भी पाई जा रही है। मोस्टली वेस्टर्न घाट्स में अभी भी ऐसी जो, अ, एक्सटिंक्ट स्पीसीज़ हैं वो मिल रहे हैं, राइट। तो अब देखते हैं एक्सटिंक्शन क्या होता है। तो यहाँ पे बहुत लंबा चौड़ा करके कुछ बताया गया है, सिंपल है, मतलब ये जो एक्सटिंक्शन होता है, विलुप्त हो जाते हैं, उनके कुछ कारण होते हैं, कुछ, अ, कुछ को मतलब हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि हम, हम कह सकते हैं कि इस वजह से हुआ है, जैसे कि जिनका कोई कॉज होता है, कोई इफेक्ट होता है, उस वजह से, जैसे इस वजह से यहाँ पे जो ये स्पीसीज है विलुप्त हो गए, राइट। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे ग्लेशिएशन, मतलब जहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी हो, फिर, अ, जो ह्यूमन इंटरफेरेंस होते हैं, मतलब इंसानों की वजह से कहीं पे, अ, पूरे जंगल का नाश हो गया हो, उस वजह से भी कुछ स्पीसीज विलुप्त, विलुप्त हो जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं रैंडम, आई मीन, अ, चांस और रैंडम इवेंट्स, मतलब जिन्हें स्टोकास्टिक, अ, प्रोसेसेस कहते हैं, जिससे कि जो बाय चांस हो जाते हैं, राइट, जिस पे कंट्रोल नहीं होता, और उसके वजह से जो, जो सर्वाइवल है, जो ये एनिमल्स हैं, राइट, ये जो इन, अ, जो स्पीसीज हैं, उनकी सर्वाइवल पे और उनके रिप्रोडक्शन पे, राइट। सर्वाइवल आप जैसे जानते ही होंगे, उनके, अ, जो जीना होता है, राइट, जी, अ, जो जीने की कला होती है वो सर्वाइवल कहते हैं। तो उनके, अ, उनके जीवन पे भी और उनके रिप्रोडक्शन पे भी खतरा हो जाता है, तो उस वजह से उनकी जो पॉपुलेशन होती है वो एक्सटिंक्ट हो जाती है।
राइट। तो फिर कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे दिए हो गए, वेदर, वेदर पैटर्न चेंज होने की वजह से, फूड सप्लाई में कमी होने की वजह से, कुछ बीमारियों की वजह से, कॉम्पिटिटर्स के बढ़ जाने की वजह से कम, कम रिसोर्स, रिसोर्स रहते हैं और कॉम्पिटिटर्स बढ़ जाते हैं, प्रीडेटर्स, राइट, जो उन्हें खा जाते हैं। हमने जैसे फूड चेन में देखा था प्रीडेटर्स क्या खाते हैं, अपने प्रे को खाते हैं, राइट। तो इस तरह से फूड चेन चलती रहती है। तो इस, ये ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिनकी वजह से एक्सटिंक्शन हो जाता है, जो स्पीसीज है वो विलुप्त हो जाते हैं। So the impact of these processes will of course depend on the size. तो यहाँ पे ये बताया गया है जो, अ, जेनेटिक, जैसे हमने एवोल्यूशन थियरी ये सब जो डार्विन ने दिया था, राइट, उसी पर, अ, उसी ने यही बताया था कि किस तरह से जो सर्वाइवल है, right, survival of the fittest, extinction, uh, evolution के इवो-, जो स्पीसीज इवॉल्व होते रहते हैं वही ज़्यादा फिट होते हैं, वही ज़्यादा, अ, सर्वाइव कर पाते हैं, राइट। तो इसी, इसलिए जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है, राइट, तो उसका साइज़ क्या है, कितना, कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है, मतलब एव-, एवोल्यूशन कह रहे हैं यहाँ पे, राइट, डाइवर्सिटी ये सब, तो उस पर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड, डिपेंड, डिपेंड करता है, राइट। तो, तो इनका जो इफेक्ट उस पर पड़ता है। ट्रेट्स, ट्रेट्स मतलब कुछ ऐसे लक्षण, ओके, लक्षण या फिर आप जिसे कह सकते हैं कुछ ऐसे गुण, ओके, गुण। तो ऐसे कुछ ट्रेट्स होते हैं जो एडवर्सली इफेक्ट करते हैं या फिर, अ, जो किसी एक स्पीसीज़ की एक्सटिंक्ट होने के लिए जो उनके जो चांसेस होते हैं वो और बढ़ा देते हैं, राइट, जिन्हें ज़्यादा, जिनमें ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है तो उसे ज़्यादा एक्सपोज कर देते हैं, मतलब उस, अ, उसके एक्सटेंशन के चार्जेस, चांसेस बढ़ा देते हैं, तो वल्नरेबिलिटी बढ़ा देते हैं, राइट। कुछ ऐसे, अ, ट्रेट्स भी होते हैं उनमें जिससे कि वो आगे जाके एक्सटिंक्ट हो जाए। अ, और जैसे कि, अ, जब हमने देखा हैब-, हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन, जब बहुत सारे रीजंस होते हैं हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन के, उनके हैबिटेट डिग्रेडेशन के, स्पेशली ह्यूमन रीज़न बहुत बड़ा कारण है, उस वजह से भी एक्सटिंक्शन पॉसिबल है। सो दे, अब देखते हैं जैसे कि रेयरिटी और लो अबेंडेंस, मतलब पॉपुलेशन का कम होना, यही होता है, ठीक है। फिर बाद में, अ, जो उनकी जो डिस्पर्सल की, अ, एबिलिटी है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना, वो, वो उन पे भी, अ, डिपेंड करता है। और जो इकोलॉजी है, राइट, आसपास के जो उनका जो इकोलॉजी है उस पर भी ये डिपेंड करता है, उसकी स्पेशलाइजेशन पे। फिर अनस्टेबल पॉपुलेशन, ये कुछ इस एक तरह के ये चांसेस, मतलब कुछ फैक्टर्स दिए गए हैं, राइट। तो फिर अब यहाँ पे देखते हैं तो कुछ हाई ट्रॉफिक स्टेटस होता है, जैसे कि जो एनिमल्स हायर ट्रॉफिक लेवल पे होते हैं, राइट, उनके, अ, जैसे जो कार्निवोर्स हो गए, राइट, जो प-, जो प्लांट्स, अ, ऐसे एनिमल्स को खाते हैं जो प्लांट्स खाते हैं, मतलब जिन जो हायर ट्रॉफिक लेवल पे होते हैं वो कम नंबर में होते हैं, राइट। जो कार्निवोर्स होते हैं वो नम-, उनका नंबर कम होता है, उनकी पॉपुलेशन कम होती है। जो लोअर लेवल पे होते हैं वो, अ, उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। फिर कुछ जो एडल्ट सर्वाइविंग, मतलब कुछ, अ, जो स्पीसीज़ है उनमें जो एडल्ट्स होते हैं उनकी जो सर्वाइवल की रेट होती है, रेट मतलब कितने एडल्ट सर्वाइव कर सकते हैं, ज़िंदा रह सकते हैं, उस पर डिपेंड करता है। और फिर कुछ, अ, मतलब वो किस तरह से पॉपुलेट करते हैं, किस, अ, रेट पर, राइट, किस गति से वो पॉपुलेट कर रहे हैं, उस पर भी डिपेंड करता है, राइट। और फिर बाद में यहाँ पे दिया गया कुछ, जैसे कि आपने देखा था जो स्पून बिल्ड सैंड पाइपर है, उसे कुछ एक स्पेशल रिक्वायरमेंट होती है अपने हैबिटेट की, जहाँ पे वो खाना खाए, जहाँ पे ब्रीडिंग ग्राउंड बनाए। तो इस तरह के स्पेशलाइज्ड माहौल उसे नहीं मिल पाता है, राइट। और यहाँ पे दिया गया डाइटरी स्पेशलाइजेशंस, कुछ ऐसे ऐसे स्पीसीज होते हैं उनके जो खाने का जो वो होता है, जो रिक्वायरमेंट होती है वो कुछ अलग होती है। अगर उसे वो रिक्वायरमेंट उसकी पूरी नहीं हो पाती है तो उस वजह से भी उसकी उस स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन हो जाती है। फिर उसके बॉडी साइज़ पर भी डिपेंड करता है। तो ये कुछ बहुत सारे मतलब वो दिए गए हैं, कारण बताए गए हैं, ठीक है। अब ऐसे कुछ फैक्टर्स यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे देख लेते हैं कॉन्टिनेंट ड्रिफ्टिंग, हमने अल्फ्रेड वैगनार की हमने जो कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट थियरी पढ़ी थी हमने, राइट, ज्योग्राफी में आप याद याद कीजिए शुरू शुरू में, तो उस वजह से भी कहा जाता है कि ऐसे नेचुरल एक्सटिंक्शंस हुए हैं, राइट, ये पॉसिबल रीज़न है, इस वजह से हुए हैं। फिर क्लाइमेट चेंज की वजह से, ठीक है, टेक्टोनिक एक्टिविटी जो हम लोग देखते हैं, राइट, आपको पता ही होगा जो प्लेट्स होते हैं हमारे को मैं, मैं हमारे क्रस्ट पर, तो उस वजह से जो जो प्लेट्स में एक्टिविटी होती रहती है, प्लेट डाइवर्ज होते हैं, ट्रांसफॉर्म होते हैं, उस वजह से भी बहुत सारे जो स्पीसीज़ होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। फिर बाद में वॉल्केनिक एक्टिविटी भी एक और कारण हो गया। उसके बाद ग्लोबल ग्लेशिएशंस, मतलब कहीं पे बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो जाती है, वो पूरी तरह से वो जगह वहाँ पे वेजिटेशन ख़त्म हो जाती है क्योंकि वहाँ पे इतनी बर्फ़ हो जाती है। तो यहाँ पे एक दिया गया था लेट ऑर्डोविस ऑर्डोविसियन ग्लोबल ग्लेशिएशंस, राइट, इस वजह से भी हुआ होगा। और यहाँ पे ये लेट क्रिटेशियस एक्सटिंक्शन, राइट, तो फिर ये ये कुछ आई थिंक डायनासोर से रिलेटेड है कि जब एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मतलब स्पेस से बाहर से, हमारे प्लानट के अंदर नहीं बाहर के फैक्टर्स के वजह से भी एक्सटिंक्शन हुआ है, ऐसा कुछ ऐसा एज्यूम किया जाता है, राइट, ऐसा माना जाता है। तो मोस्टली आई थिंक ये डायनासोर के एक्सटिंक्शन से रिलेटेड है। तो फिर extinction extinction in vascular plants, right, जो वास्कुलर प्लांट्स होते हैं, राइट, उनकी जो एक्सटिंक्शन होती है वो कम, वो धीमी गति पे होती है, राइट, ग्रेजुअल होती है। लेकिन जो एनिमल की एक्सटिंक्शन है वो बहुत, वो उससे कंपेयर करें तो तेज़ होती है। जो एनिमल में एक्सटिंक्शन तेज़ होती है, प्लांट्स में जो वास्कुलर प्लांट्स हैं उनमें कम होती है, राइट। और ये भी माना जाता है that extinction among this group was more due to competitive displacement, ठीक है। तो कंपटीशन इनमें ज़्यादा होता है, एक दूसरे को ये हटाते रहते हैं, उस वजह से इनमें कंपटीशन ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, इनकी पॉपुलेशन कम हो जाती है, राइट। एनिमल, क्योंकि एक एनिमल दूसरे एनिमल को खाता है, आपस में भी ये लड़ते हैं लिमिटेड रिसोर्सेज की वजह से, इसलिए इनमें एक्सटिंक्शन जल्दी होता है, राइट, एनिमल्स में। और एडवांस जो प्लांट फॉर्म्स हैं, प्लांट फॉर्म्स हैं और ग्रेजुअल जो क्लाइमेट चेंज है, तो इन सब की वजह से भी हो सकता है, राइट, एक्सटिंक्शन। उसके बाद आर्टिफिशियल एक्सटिंक्शन हम देखते हैं। सो यहाँ पे ये बताया गया है, तो अब यहाँ पे देख लीजिए ये पूरा पूरा एंथ्रोपोलॉजिकल रीजंस बताए गए हैं, राइट। तो हमने नेचुरल एक्सटिंक्शन में देखा था वो नेचुरली हो रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, ह्यूमन इंटरवेंशन की वजह से, जो एंथ्रोपोलॉजिकल रीजंस है हमारे ह्यूमन के काम की वजह से क्या हो रहा है, एक्सटिंक्शन हो रहा है, उनका खतरा बढ़ता जा रहा है। जैसे आप फॉरेस्ट फायर से सब देखते हैं, उस वजह से क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, राइट। तो उस वजह से फॉरेस्ट फायर हो रहा है और इस वजह से भी काफ़ी सारे जो स्पीसीज़ हैं उनमें उन पर एक्सटिंक्शन का खतरा मंडरा रहा है, राइट। और ये धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो अब कुछ रीजंस दिए गए, जैसे कुछ डायरेक्ट कॉजेस हो गए, जैसे हंटिंग होने की वजह से उनमें बहुत सारी स्पीसीज विलुप्त हो जाती है, क्योंकि बहुत डेंजर्स, क्रिटिकली इंडेंजर्ड ऐसी कैटेगरी में रहते हैं, उनकी भी अभी तक पोचिंग हो, होती जा रही है, राइट। और फिर उनका कलेक्ट करना, उन्हें उन्हें बंधक बना के कैप्चर करके रखना, उन्हें मार डालना, राइट। बहुत सारे ऐसे स्पीसीज है जो हमने पढ़े थे पिछले पिछले चैप्टर्स में, राइट। उनको अब, उनकी अभी भी एक तरह से उनको स्मगल किया जा रहा है, मारा जा रहा है, हर तरह का ख़राब चीज़ किया जा रहा है, राइट। तो उस ये तो डायरेक्ट कॉज हो गए। फिर इनडायरेक्ट कॉज जैसे हो गए, उनका हैबिटेट लॉस होता है, हम एग्रीकल्चर लैंड बना लेते हैं, हम उनके घर उनसे छीन रहे हैं, फॉरेस्ट छीन रहे हैं उनसे। फिर मॉडिफिकेशन और फ्रैगमेंटेशन, मतलब जो उनका घर है उसको हम लोग तोड़ते जा रहे हैं, राइट। और इन्वेसिव स्पीसीज़, कुछ ऐसी स्पीसीज़ को हम लोग बिना मतलब हमारी जानकारी के हम लोग उनमें इंट्रोड्यूस कर कर दे रहे हैं, तो इस वजह से भी एक्सटिंक्शन बढ़ता जा रहा है। अब हम आते हैं मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट पे। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम बढ़ता हो रहा है, बड़ा, बहुत बड़ा प्रॉब्लम इमर्ज हो रहा है, राइट, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। क्योंकि सिंपल सी बात है, हम उनके घर पर जा रहे हैं, घर उनका हम छीन रहे हैं, तो उनके पास कोई जगह नहीं है, उन्हें वो हम जहाँ पे इंसान रहते हैं वहाँ पे उन्हें आना पड़ रहा है, सिंपल सी बात है। तो तो यहाँ पे क्या होता है, जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं वो क्या कर जाते हैं, वो भूल के मारे, तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं वो किसी तरह से जहाँ पे इंसान रहते हैं वहाँ पे आ जाते हैं, राइट। और उस वजह से क्या होता है कि अब लोग लोग क्या होते हैं, घबरा जाते हैं। जहाँ पे आप देख सकते हैं एक तेंदुआ घुसाया, राइट, तो फिर अब लोग घबरा जाते हैं, लोग भी क्या कर सकते हैं, तो फिर वो उसे मारने का मारने मतलब मारने की कोशिश करते हैं, राइट। तो इस वजह से भी बहुत बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि वो कुछ इंसानों को कुछ इस वजह से कुछ इंसान भी इसमें मर जाते हैं और फिर लास्ट में उस तेंदुए को या फिर उस एनिमल को मारना पड़ता है, मोस्टली तो ऐसा ही होता है, राइट। तो फिर इस वजह से क्योंकि उनका हैबिटेट लॉस हो रहा है तो उनके पास कोई जगह नहीं है, तो वो इधर आते जा रहे हैं और इस वजह से बहुत सारे ह्यूमन लाइफ्स भी जा रहे हैं और एनिमल्स को भी इससे खतरा पहुँच रहा है और ह्यूमन बहुत सारे रिसोर्सेज जा रहे हैं, बहुत लोग के घर तबाह हो जाते हैं इस वजह से, उनके उनकी भी कोई गलती नहीं है। फिर आगे देखते हैं, तो अब क्या इसके कॉजेज़ क्या हैं, ह्यूमन ग्रोथ पॉपुलेशन, उनकी जो पॉपुलेशन हो रही है काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। फिर लैंड यूज़, ठीक है, तो हम उनके हम उनका ज, ज, जो एरिया है हम उसे अपने एरिया अपने अंदर करते जा रहे हैं, उनकी जगह कम होती जा रही है। फिर उनका जो हैबिटेट लॉस हो रहा है, सिंपल ये डिग्रेडेशन फ्रैगमेंटेशन एक ही चीज़ हो गई, राइट। उनका जो हैबिटेट है वो ख़राब हो रहा है, छिन रहा है, उनसे दूर हो रहा है, राइट। और फिर बाद में जो लाइफ स्टॉक पॉपुलेशन है, मतलब जो गाय भैंस जो पाला जा पालते हैं, राइट, डोमेस्टिकेट किए जाते हैं, जैसे पालतू बनाया जाए, उन उनकी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। तो उस वजह से जो वाइल्ड एनिमल्स हैं, वाइल्ड हर्बीवोर्स हैं, उन उनसे उन्हें खतरा पहुँच रहा है। फिर जो इको टूरिज़्म में लोगों का इंटरेस्ट बढ़ रहा है और जो नेचुरल रिजर्व्स हैं उनमें इंसान अब ज़्यादा जा रहे हैं, तो उस वजह से भी उन पर बुरा असर पड़ रहा है और ये मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट और बढ़ रहा है, राइट। क्योंकि कुछ लोगों को बहुत शौक होता है, आई मीन शौक की बात नहीं है, बट होता है कि वहाँ पे देखें जाएं, सफारी ये सब होता है, उस वजह से भी कभी-कभी होता है, राइट, इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट इमर्ज होता है। फिर अब देखते हैं abundance and distribution of wild prey, right. तो फिर ये जो, जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, मतलब प्रे मतलब जिन्हें, जिन, जिनका शिकार किया जाता है, प्रे मतलब, और जो इसका शिकार करता है उसे प्रेडेटर कहते हैं, राइट। तो इसके ये काफ़ी ज़्यादा, ज़्यादा मात्रा में होते हैं, अबंडेंटली होते हैं, राइट। उसके बाद हम देखते हैं फिर जो वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन है, राइट, उस वो भी बढ़ रहा है क्योंकि कंजर्वेशन, बहुत सारे कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स चलाए जा रहे हैं, जैसे प्रोजेक्ट टाइगर, राइट, एलिफेंट्स, इस सब के लिए जो उनकी, उनकी जो पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए जो मेजर्स लिए जा रहे हैं, तो उनके वजह से वाइल्ड लाइफ की भी पॉपुलेशन बढ़ रही है। कुछ क्लाइमेटिक फैक्टर्स भी हैं और कुछ रैंडम इवेंट्स जैसे फायर, ये सब जो बाय चांस हो जाते हैं, उस वजह से भी ये कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा होते हैं। अब इस मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट का असर क्या पड़ता है, इम्पैक्ट क्या होता है, राइट। तो इसके वजह से सिंपल सी आ, मतलब हम सोच सकते हैं जो वहाँ के जो फसलें हैं वो बर्बाद हो जाती हैं, जो लाइव स्टॉक है, राइट, जो भेड़ मवेशी है जिसे पालते हैं वो ख़राब, मतलब वो मर जाते हैं। फिर लोगों को इन, लोगों को बहुत सारे, कभी ऐसा देखा गया है कुछ बहुत सारे एक दो लोग मर जाते हैं जिन्हें वो, वो अपना शिकार बना लेते हैं, या फिर कुछ लोग उसमें उनसे लड़ते लड़ते इंजर हो जाते हैं, बहुत बुरी तरह से चोट, मतलब चोटिल हो जाते हैं। ह्यूमन लाइफ का लॉस होता है ऑब्वियसली, जब हम इन उससे टाइगर से हम लड़ते लड़ नहीं सकते, हम उन वाइल्ड एनिमल से नहीं लड़ सकते, तो इंसान मर जाते हैं उसमें। और प्रॉपर्टी डैमेज होता है, बहुत लोग का लाइवलीहुड, लाइवलीहुड का सोर्स चला जाता है। फिर इंजरीज, उस वाइल्ड लाइफ को भी इंजरी होती है, एनिमल्स में उन एनिमल्स की भी डेथ हो जाती है, और जो हैबिटेट हो उसमें वो भी डिस्ट्रक्शन हो जाता है उसका भी, राइट। कुछ प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज, हम इससे किस तरह से बचाव पा सकते हैं। तो एक आर्टिफिशियल और या फिर नेचुरल जो बैरियर, या आर्टिफिशियल या फिर कोई नेचुरल बैरियर बना देना चाहिए, राइट, कि इसके आगे कोई इंसान नहीं जाएगा, कोई कोई ह्यूमन नहीं जाएगा, राइट, उस जी के जिससे उससे खतरा पहुँच सके, तो एक इस तरह का बैरियर बनाना चाहिए। फिर गार्ड करना चाहिए, राइट। तो बहुत सारे फॉरेस्ट रेंजर ये सब जो लगाए जाते हैं, राइट, वो उन्हें भी एम्प्लॉय करना चाहिए। फिर high cost alternative high cost livestock, right, तो जो जो वहाँ पे जो भेड़ मवेशी मवेशी है सब होते हैं, राइट, जैसे गाय भैंस ये सब, उन्हें भी अच्छी तरह से उनकी एनिमल हस्बेंड्री जो होती है वो की जाए, उन्हें सुरक्षित रखा जाए, राइट। फिर बाद में रिलोकेट, तो जो यो जो जो लोग ऐसी जगह को छोड़कर कहीं और जाना चाहते हैं, राइट, लेकिन किसी वजह से वो जा नहीं पाते क्योंकि उनके पास और कोई रहने की जगह नहीं होती, तो उन लोगों को रिलोकेट किया जाए, वहाँ से हटाया जाए ताकि वो उनके जान माल की खतरा पे जो खतरा है वो टल जाए, राइट, और इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट पे कमी आए काफ़ी ज़्यादा। फिर वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, तो इस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है, राइट। फिर ये देखिए यहाँ पे ये जो वेस्ट मैनेजमेंट का जो सिस्टम है यहाँ पे अच्छे से दिया गया है किस तरह से होना चाहिए, राइट। फिर कुछ मिटिगेटिव स्ट्रैटेजीज़, तो इसे कम करने के लिए कुछ स्ट्रैटेजीज़ दी गई हैं। कंपनसेशन सिस्टम्स जैसे बनाने चाहिए, इंश्योरेंस प्रोग्राम्स इसके लिए निकालने चाहिए। फिर इंसेंटिव्स, राइट, जो लोग यहाँ से ऐसी जगह से उठकर चले जाएँ, राइट, उन्हें कहीं और बसाने चाहिए, तो उनको कुछ इस तरह के इंसेंटिव्स देने चाहिए। फिर कम्युनि community based natural resource management, इस तरह की कुछ स्कीम्स होती है जो पूरे कम्युनिटी के लिए एक तरह से किस तरह से वो नेचुरल रिसोर्सेज को अच्छे से बचा के रखें, राइट, उन्हें मैनेज करें और उसके लिए उन्हें कुछ मतलब ऐसे कुछ प्रोत्साहन देना चाहिए, राइट। तो उस तरह के लिए कुछ स्कीम्स चलानी चाहिए। और रेगुलेटेड हार्वेस्ट, मतलब इस तरह से करें कि जंगलों तक, मतलब उन उनके जंगल ना छीने उनसे, राइट, उन जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके घर उनसे ना छीने, राइट। और फिर कुछ ऑल्टरनेट क्रॉप्स, प्रे और वाटर वाटर पॉइंट्स, राइट, तो ऑल्टरनेट जगह बनाया जाए, मतलब कहीं और अगर उन्हें विस्थापित किया जा सकता है, कहीं और अगर खेत लगाए जा सकते हैं, कहीं और फसल लगाई जा सकती है, तो वहाँ पे कहीं और उसे शिफ्ट कर दिया जाए। तो इस तरह के ऑल्टरनेट उनके इसका सोचा जाए, राइट। फिर जो वाइल्ड लाइफ है हो सके उसे ट्रांसलोकेट कर, कर उसे कहीं और शिफ्ट कर दिया जाए, राइट। जहाँ पे ह्यूमन पॉपुलेशन ज़्यादा है, अब वहाँ से उन्हें हटाना एकदम से मुश्किल है, तो फिर वाइल्ड लाइफ को कहीं और ट्रांसफ़र कर दिया जाए, ठीक है। फिर कंजर्वेशन एजुकेशन, तो लोकल जो अब लोकल पॉपुलेशन है उसमें उन्हें अवेयर किया जाए कि किस तरह से बचा के रखना है, कितना ज़रूरी है, राइट, ये सब उन्हें अच्छे से समझाया जाए। और बेटर इंफॉर्मेशन शेयरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंफॉर्मेशन अच्छी तरह से शेयर किया जाए। इसके साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अ, मैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ जल्दी आऊँगी। आप लोग पढ़ते रहिए और जो टेस्ट सीरीज़ है ज़रूर ख़रीद लीजिए अगर आपको 2023 अच्छे से क्रैक करना है और ईजिली क्रैक करना है, क्योंकि उसमें घंटों घंटों के हिसाब से भी अच्छी तरह से आपके दिया गया है, राइट। तो अपनी प्रिपरेशन को आप अच्छा खासा बूस्ट दे सकते हैं। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you so much.